नमस्कार, स्वागत है आप सभी दोस्तों का। मैं हूं Mukesh jani. गुरूवार एक छोटा प्रयोग, मानसन्मानसफलताप्रतिष्ठा सब कुछ मिलेगा। गुरूवार का एक छोटा प्रयोग। दोस्तों, ये है आज का विषय, ये है आज का सब्जेक्ट। हर दिन की तरह आज भी अपने जीवन से जुड़ी समस्या और समस्या का उपाय लेकर आपके सामने उपस्थित हो गया हूँ। पहले तो दोस्तों, आज जो भाई बहन का जन्मदिन है, सभी भाई बहनों को जन्मदिन की शुभकामना, शुभेच्छा। खुश रहे, प्रसन्न रहे, ईश्वर की कृपा दृष्टि आप सभी के ऊपर बनी रहे। दोस्तों, मैंने मेरे अगले वीडियोस में भी बताया था कि हमारे घर में जितने भी धान्य हैं सभी का अलग-अलग ग्रह से सीधा संबंध है। हमारी सृष्टि के ऊपर जितने भी पेड़ पौधे हैं सभी का अलग-अलग ग्रह से सीधा संबंध है। दोस्तों, आज एक छोटा उपाय बताने जा रहा हूं आपको। ये उपाय आप करेंगे गुरूवार को, बस एक ही बार, हफ्ते में एक बार, हर गुरूवार के दिन यह प्रयोग करना है आपको। मगर एक बात का खुलासा कर दूं दोस्तों कि जब आप ये प्रयोग करें तब शराब का सेवन ना करें, नॉन वेज से दूर रहे। गुरूवार के एक दिन ब्रह्मचर्य का पूरा पालन करें। दोस्तों, ये प्रयोग आपको रात के समय करना है, सोने के वक्त करना है, गुरूवार के दिन। दोस्तों, उपाय बताने से पहले हर दिन की तरह आज सभी से मेरा एक नम्र निवेदन है कि अगर आप मेरे वीडियोस पहली बार देख रहे हैं, मेरी चैनल पे आप पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के लिए एक लाइक अवश्य करें।
दोस्तों, पास में लगी बेल भी अवश्य दबाए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। वीडियो को शेयर करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें। हाँ दोस्तों, ये प्रयोग करेंगे आप गुरुवार के दिन। प्रयोग में ज़रूरत है आपको एक हल्दी की गांठ, नौ चने की दाल, नौ चने की दाल, नौ नंग। दोस्तों, वैसे तो मेरे सभी प्रयोग ऐसे ही होते हैं, आपको एक रुपये का भी खर्च नहीं करवाता हूँ। बस ज़रूरत है श्रद्धा, विश्वास और आस्था की। पाँच मिनट मेरे साथ आप बने रहें, वीडियो को ध्यान से सुने, आराम से सुने, उपाय को बराबर समझे, उपाय को पूरा समझे, बाद में ही आप उपाय करें। दोस्तों, वीडियो को आधा ना छोड़े। हाँ, गुरुवार की रात को आप स्नान कर लें। मैंने पहले ही बोल दिया, शराब का सेवन नहीं करेंगे, नॉनवेज से दूर रहेंगे। एक रात के लिए ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे आप। बहनें अगर ये उपाय करती है, ये प्रयोग करती है, तो शुद्धि के दिनों में ये उपाय ना करें। गुरुवार के एक दिन आपको ये प्रयोग करना है। हल्दी की एक गांठ लेनी है आपको, नौ दाने चने की दाल के, एक पीला रुमाल लीजिए आप, या तो पीला कपड़ा, छोटा छोटा कपड़ा पीला रुमाल, लेडीज रुमाल आता है ना उतना बड़ा, मगर पीला होना चाहिए। चने की दाल और हल्दी की गांठ वो रुमाल में बांध दीजिए। रुमाल आपकी पूजा कक्ष में रख दें। गुरुवार की रात को आप स्नान कर लें। बाद में जब आप सोने के लिए जाए तब आपके राइट हैंड की कलाई पे आपको रुमाल बांध के रखना है एक रात के लिए, गुरुवार की। सुबह में रुमाल छोड़ दीजिए। उठने के बाद तुरंत, उठने के बाद तुरंत रुमाल छोड़ के आपकी पूजा कक्ष में रख दे।
दूसरे गुरुवार फिर से ये रुमाल आपको बांध देना है। मान सम्मान सफलता प्रतिष्ठा एक छोटे प्रयोग से दोस्तों सब कुछ मिलेगा। ज़रूरत है श्रद्धा, विश्वास और आस्था की। बस दोस्तों आज इतना ही। वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहे। आप सभी लोगों का शुक्रिया, धन्यवाद। वंदे मातरम।